साथियों नमस्कार मैं एसेन सिंग आप सभी का हादिक स्वागतियों अभिनंदन करता हूं साथियों हम हिंदी ब्याकर पढ़ रहे थे और इसके अंतरका ताज हम पढ़ेंगे विशेशन अक्सर हम बातचीत में किसी से जब हम बात करते हैं तो हम कुछ विशेशन लगाके प सिस्था बताते यह हम कह सकते हैं कि सामने बैल गारी जा रही थी जिसके बैल बहुत सुड़ूल है तो मतलब यह हैं हमारे बात आती है मारे समझत में बात आती है कि विशेशन है कि सांग्या या सर्वनाम सब्दों की विसेषता बताने वाले शब्दों को हम विशेशन कहते हैं हम ने बहुत आ अन्था between इसी तरह से हम कहें कि जो है वैशेष्य होता है ठीक है यह समझ में आगए जिसके घोड़ा की की बात किये तो काला सब्द क्या है गोड़े की विशेश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् समझ में आ गया कि संग्या या सर्वनाम जिसकी विशेशता बता रहा है उसे हम विशेशत कहते हैं और जिस सब्द की विशेशता बताई जाती है वह विशेश होता है यह बात आपके समझ में आ होगी जो हम आपसे बताना चाहते हैं कि विशेशन जिसक्ता से शद्स्याया सरवनाम एक व्रूंत है सर्वनाम का लिंक आप आसे जाके देखने का मतलब क्या होता है कि जो सब्ध लिंग वचन और कारक की आधार पर परिवर्तित तो आपके बात समंज में आ गई ठीक है अब यहां पर एक इक्जाम्पल हमने बताया काला घोड़ा तो काला क्या है विशेषण है घोड़ा क्या है विशेष्य यह जो विशेष्य अब आते हैं विशेषण के चार विशेषण के कितने विशेषण के कितने विशेषण होते हैं चार पहला गुड़ वाचक दूसरा संख्या वाचक तीसरा परिमार वाचक और सबनामिक विशेषर कितने वे दोते हैं शंक्या वाचक और परिमाड वाचक और सब्सेयों किस्आर सबंसर क्या अश्क किसी संग्या सब्सक्रांग बोध हो उसके गुड़ दोस का बोध हो ठीक है उसकी दसा का बोध हो उसकी स्थिति का बोध हो तो उसे हम क्या कहेंगे गुड़ वाचक विशेशन जिस विशेशन से किसी संग्या या सरवनाम का गुड़ दोस रंग रूप आकार प्रकार संब्ध दसा इन सब का बोध हो उस नोइसे अगला पिछला मौसमी न यह सारे शब्दाइं किसी संगया के पहले तो यह क्या हो गया Guggle Vaachak में मौन्59 गुरुड वाचक Religion में कैसा हुआ का। इसी तरह से कहें कि भीतिरी मंजिल निचली मंजिल ने उपरी सताह निचली सताह न दायं बायं देसी यह अंतर देसी यह ठीकैं राजा जीय यह अंतर राजिय Grand जीय न इस तारा से हम कहें तो वहirm उस्थान वचक हो गया इसी तौह से आकार की कोई बिशेशन आकार की बात करें गोल है लंबा है पतला है ठीक है ठिकना है नुकीला है सीधा है तिर्चा है तो यह क्या बताता है आकार बताता है क्या बताता है इसी तरहां रंग में लाल पीला हरा नीला गुलाबी सुनहरा ना धुंदला चमकीला ठीक है मटमैला तो यह सब क्या है यह रंग बताते हैं ठीक है तो गुडवाचक बताते दसा बताते सैंग्धा नूचित है सच्या है जूटा है दुष्थ है सज्जन है उसके गुर्ण बताते हैं तो अभी तक हम लिए देखा गुढध वाचक विष्एसर कि भीजिसाइसर से किसी संघ्या के रंग रूपा का प्रकारण गुढध दोस्दोस्ण ऄ। सिति काल इंसब काश के वे गुड़वाचक विश्यषण तो आप बड़ी आसानी से निंगे एसे पहें कि काला लड़का है तो घूड़वाचक में सिंधी काला लड़का है सज्जन व्यक्ति हैं वन अगे बढ़ते हैं संख्या सरवनाम की संख्या का बोधो उसे हम क्या कहेंगे संख्या वाचक दो पता है कि दो संधर नाव मंखी संख्या का बूध हो तो तो किसमें संग्या या सरवनाम की संख्या का बोध हो कितने होते हैं दो एक निश्चित संख्या वाचक एक अनिश्चित संख्या वाचक और अनिश्चित संख्या वाचक नहीं लिखा हमने निश्चित संख्या हमने कहा एक दो दो आदमी हैं तीन लड़के हैं ना पांच मकान है ठीक है तो यह क्या हो गया निश्चित हो गया कि इतने ही है दो आदमी ही है पांची लड़के हैं ना पांच मकान ही है निश्चित हो गया निश्चित नहीं है ना कई आदमी थे निश् तो जहां पर संख्या निश्चित वहां निश्चित नहीं हो वह क्या हो उसे क्या कहते हैं अब निश्चित नहीं हो प्रक्तिवाचक प्रक्तेग बूधड़ को गड़ना वांचक फिकसे सुन लिए गड़ना वाचक क्रम्न वाचक अबृत्रीकश्च संदाय वाचक वनें काउंटी की जीए 1,2,3,4,5,6,7 ठीक है क्रम्न वाचक पहला है जो क्रम बता रहें पहला दूसरा चओधा कुल दोनो तीनो चारों पांचों प्रत्यक बोधक हर एक तो ये सब क्या हो गए प्रत्यग बूधक हो गे या जिस संख्य होता है जहां पर संख्य निश्चित हो निश्चित नहीं है निश्चित पुलाउड याघ कोwać भीड़ा मतलब एक मतलब चार पुरा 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 के मतलब एक पुरा नहीं है यह पाउ मतलब तो जब पूरा संख्या ना रोग कोगया यहां पूरी संख्या हो गया तो पुर्य को गया तो यह स्थिति यह समय में बताये तो गोड़ संख्या बताये शंख्या बताए 5 आदमी 10 कई लोग तो वहां पर संख्या वाचक में दो निष्चित अनिष्चित निष्चित में 5 गढणा वाचक ट्रम वाचक आविट्य वाचक प्त्येक बोध्यक। तो जिस विशेशन से किसी वस्तु की Maptol बोद हो क्ता है रौ पर quelques expres मेर वाचक जहां काउंटिंग होगा गिंपी होगी मापल जिस विशेशन से किसी बस्तु की मापतॉल का बूद होता है वहां पर परिमार वाचक घम factor होता इस दो सेब चावल ऐर सोंदा थोड़ा पाणी जितना भी होता है तो कुल्मिलाकर कि जिसकी मापतॉल है वह परिमार वाचक जिसकी निति की जा सके संख्या वाचक तो अब इसके वी दो वेद होते हैं जैसे संख्या वाचक के दे होते हैं निश्चित और अनिश्चित इस इतना से परिमार वाचक के वी दो वेद होते हैं निश्चित परिमार बोधक और अनिश्चित परिमार बोधक यहां मात्रा निश्चि पार बोधक बहुत आदमी ना अनेक पसपच्छी यह नहीं होगा ठीक है यह ध्यान दिजे लिए ठीक है यह क्या होगा यहां पर जैसे हम कहें कुछ चीनी ना कुछ चावल यह हम कह दें कि कुछ कुछ लीटर तेल ब्रेक्स नहीं है थोड़ा थेल दे दो न इस टाइब से कहने का मतलब है कि माप तो होगा लेकिन क्या है वह निश्चित नहीं होगा जड़ी से चीनी चेल राते तो बिले नहीं मा पातोश्त हो घर स्वाच्थ तो अनिश्चुइत परिमाल बोधर थे यह सांपने वाच्थ आगे देखते हैं सार्व नामिक विशेशन क्या है कि ध्यान से सुनिएगा पुरुष वाचक सबनाम कौन कौन से होते हैं उत्तम पुरुष मद्यमपुष अन्यपुष मैं और हम और मद्यमपुष तुम मतलब सामने वाला यू और उसके बाद अन्यपुल्स हीसीट वा ठीक है उत्तम पुरुष सब्वाचक और निच वाचक सब्वनाम क्या होता है आप मैं आप श्वय हम खुद यह सब क्या है निन वाचक सब्वनाम है तो पूरुष सब्वनाम कि संगया के पहले आते थृप inquis से निजवाजक सर्वनाम आप ना खुद स्वयम इस दोनों को छोड़ करके बाकी सर्वनाम अगर किसी संग्या के पहले आएं तो वह सार्वनामिक विशेशन करते हैं क्योंकि अंतर है सर्भणाम क्या होती संग्या के बदले में आते हैं संग्या के इस स्थान पे आते हैं और संग्या को पहले आते थीrau है यहां पर ध्यान दिजेगा कि हम नौकर की ओप इंडिचेट कर रहे हैं इंडिकेट करें सहान pursue वही नवकर तो यह क्या है वहां जो है निश्चित निश्चित सर्वनाम है क्या है निश्चित निश्चेवाचक सर्वनाम है तो निश्चेवाचक सर्वनाम कहां आ रहा है यह किसके पहले आ रहा है संग्या के पहले आ रहा है तो यहां सर्वनाम ना होकर के क्या है सार्वना सर्वनामिक विशेशन इसी प्रकाल से कैसा भी क्या है संग्या के पहले आ रहा है तो सर्वनाम ना हो करके सार्वनामिक विशेशन है कि जब सर्वनाम संग्या के स्थान पर प्रियुक्त नहुं बलकि संग्या के पहले आ करके संग्या की विशेश्टा बताएं तो वह क्या हो सुच होते हैं साहीं की यह आपके समझ में आ गया होगा गया सरवनाम सीधे सगया के मोलिक सर्मांप में प्रत्य लगा और करके तो यह सब मूर्च सर्वनाम नहीं हैं तो यह क्या हो गए कि यौगिक सार्वनामिक विशेशन हो गए तो यह हो गए विशेशन के चार भेद हमने कहा है संग्या या सर्वनाम की विशेशता बताने वाले सब्दों को हम क्या कहते हैं विशेशन कहते हैं विकारी शब्द हैं गुडवाचक, संख्या वाचक, परिमार वाचक, सर्वनामी, गुडवाचक क्या करते हैं, संग्या या सर्वनाम की के गुड़, दोस, आकार, प्रकार, इस्थिती, दसा, ये सब बताते हैं, वो गुडवाचक है, संख्या वाचक क्या करते हैं, किसी संग्या या सर्वनाम की संध्या संध्या सरवनम्रों संध्या संध्या बताते हैं तो वह गुड़ वाचक पन यूअ गया निश्चित में भीसीत निश्चित संध्या गुठेक गणनामच ऊद्वा, कौन से पुढ़ांक और अपुढ़ांग अब बताएं परिमाडवाचक जिस विचेसर वित किसी वस्त्रकी माब– BILL का बोढ़ वह परिमाडवाचक वह सबसकत होता हैं माप– का बोढ़ हो परिमाडवाचक हो गया निश्चित परीमाडवधक यह हो कि उतना हो करके उसके पहले आ करके उसकी विसेष्टा बता रहे हैं तो वहां पे क्या हो जाएगा है जो मूल रूप में ऐसा करते हैं मौलिक जिनके साथ प्रत्य लगके योगिक बन जाता यह यह समझ में आपके आगया होगा बढ़ते आगे प्राविशेषण प्राविशेषण क्या है कि विशेषण की कुछ सब्द ऐसे होता है जो विशेषण की विशेषण की विशेषण की विशेषण बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं प्राविशेषण कहते हैं जैसे क्रिष्ण बहुत सुंदर है तो सुंदर क्या है स शार बुशेश्ण विशेशण होते हैं तो ॹ ₹ec लेकिन क्या चया के लीट है कि विशेश्ण कि भी विशेश्था बताने वाले कि लुआ होता है कि कभी विशेष स WAT यह कंजल वालक क्या पर यहां मेरा कुट्टा काला है तो तो जब विशेशण के पहले आए तो वह विशेशाण होता है और जब विशेश भिषेश के बाद के बाद आए relaxing जब विशेश के बाद कि रजनी सुसील कन्या है तो पहले आ रहा है न विशेष्ण तौन कि यह क्या है विशेष्ण चैना कि भी विशेष्ण के बताएग सब्दों को हम पर विशेशन कहते हैं भास सुनदर है तो बहुत विशेशन होगा चत्री वड़े विशेश सी हमने बताया जिसे विशेशन कि phảiले आये तो विशेश से चंचल बालक शुशील कन्या अब किया तो था काला लड़का घाल सी ठीक अब एक और टापिक देखते हैं इसमें विशेसर्ण की तुलना वस्ता क्या है कि जब दो संग्याओं के बीच तुलना हो तो विशेसर्ण की जो इस्तिती होती हो से उत्तरा वस्ता कहते हैं दो संग्याय हैं उनके बीच में तुलना हो रही तो उत्तरावस्था जैसे घोस बाबू घंस्याम से अधिक समयदार हैं किसके भी तुलना हो रही घोस बाबू और घंस्याम के बीच में तो यहां जो विशेशर के सिती होगी वो क्या होगी उत्तरावस्था ध्यान रहेगा जब दो से अधिक संग्याओं के बीच तुलना हो तो उत्तमा वस्था जैसे दो से अधिक संग्याओं के बीच तुलना तो उत्तमा वस्था जैसे कालेज में नरेंद सबसे अच्छा खिलाड़ी है तो सारी सारी लोगों में तुलना हो रही है ना या नरेंद सबसे अधिक ब के तुमावस्था और जहां कोई तुमावस्था वह सिर्फ एक संजया हो उसी की विसेयसे तो मुलावस्था तीक है आजकल इस तरह से अधिक समझदार है सबसे अच्छा खिलाड़ी है यह यह नहीं सारे सब्दों की तुलना होते लेकिन वास्तों में कैसे सब्द हैं इनका प्रयोग हिंदी में कम होता है लेकिन फिर आप जान लिजे अधिक मूलावस्था है अधिक दो के बीच में तुल्णा करते में तो रहे हैं यह समझ में आ गया होगा एक और चीज रहे गए है कि विशेशन में संग्या संग्या में प्रत्य लगा के विशेशन बनातें संग्या में प्रत्य लगांगी जौतिा जाति ये पृत जोल दिया अग्या से प्रत्य नेछ मौ जोल दिया तो भीशेषण में पहले संग्या ắnराम के तो विषे से संगारम तो तुलनावस्था कहीं को ही नहीं है क्या मुझे लगता है कि आपके अच्छे से समझ में आ घया होगा पिर भी कहीं दिक्कत हो ता एक भार फिस देख लीजेगा और मुझे उम्मीध है कि आपको बिशेशन से संबंदित कभी कोई दिक्कत नहीं होगी और किसी भी एक्जाम में आप से प्रस्न गलत नहीं होगी हलाकि यह अलग बात है कि अब इन सब पर प्रैक्टिस सेट भी आपको करवाऊंगा फिर भी अपना प्रेम उसने बनाए रखिए अगर आपको लगत